अगर आपने भी किसी भी बैंक और एनबीएफसी कंपनी से अगर लोन लिया है तो आपका लोन मात्र 20 परसेंट में सेटल हो जाएगा। ये मैसेज मुझे आए दिन आते हैं और जितने भी अपॉइंटमेंट्स होते हैं उसमें कस्टमर ज़्यादातर यही पूछते हैं, सर उस स्कीम के बारे में बताइए जहां पे 20 परसेंट में सेटलमेंट हो जाएगा। तो सबसे पहले आज के वीडियो में हम बताएंगे कि 20 परसेंट का सच क्या है और ये 20 परसेंट कौन सा होता है, 20 परसेंट में लोन सेट होता है या सिर्फ 20 परसेंट लोन माफ होता है। इस वीडियो को देखिएगा, आपको हर एक बात समझ में आएगा। अगर आप भी बैंक से सेटलमेंट ऑफर करने जा रहे हैं तो सेटलमेंट कैसे करें, कितने में करें, कब करें, पूरी स्थिति के बारे में आज के वीडियो में बताएंगे, जिससे कोई भी आम और ख़ास आदमी अपने सेटलमेंट के बारे में पूरी जानकारी रखेगा और बैंक से जाके अच्छी डील कर पाएगा। मेरा नाम साकेत है और आप मेरे यूट्यूब चैनल Heatme05 को देख रहे हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सेटलमेंट क्या होता है? सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि सेटलमेंट आखिर होता क्या है। सेटलमेंट एक ऐसी स्थिति होती है, कॉन्ट्रैक्ट होता है जो कस्टमर और यहाँ पे बैंक के बीच में किया जाता है। एक एग्रीमेंट होता है जो बैंक और यहाँ पे कस्टमर के बीच में किया जाता है कि जब पैसे नहीं मिलते तो एक लमसम अमाउंट पे, एक बिंदु पे हम लोग समझौता करते हैं, जहाँ पे बैंक भी खुश, जहाँ पे कस्टमर भी खुश, जहाँ पे बैंक का भी कुछ नुकसान होता है, वहाँ पे कस्टमर का भी कुछ नुकसान होता है। ये सबसे साधारण परिभाषा है सेटलमेंट की। और सेटलमेंट की नौबत कब आती है? जब आप कहीं जॉब कर रहे हो, आपका सैलरी अचानक से कट गया, आपको जॉब से निकाल दिया गया, आप कहीं बिजनेस कर रहे हो, कोई भी बिजनेस हो, बिजनेस में नुकसान हुआ या बिजनेस अब उतना प्रॉफिट नहीं दे पा रहा कि अपने लोन का रीपेमेंट सही से कर पाओ। जब अपने लोन का आप रीपेमेंट नहीं कर पाते हो तो कहीं ना कहीं जब लोन एनपीए में चला जाता है तो आपके मन में भी होता है कि कुछ ऊपर नीचे करके सेटलमेंट हो जाए। और यहाँ पे सेटलमेंट भी कितने तरह के होते हैं? एक सेटलमेंट होता है, एक कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट होता है। हम लोग कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट का फ़ायदा कब ले सकते हैं और सेटलमेंट का फ़ायदा कब ले सकते हैं? तो यहाँ पे जो लोन के टाइप भी होते हैं वो भी दो तरह के होते हैं। सबसे पहला सिक्योर लोन होता है, दूसरा अनसिक्योर लोन होता है। तो हमको सब कुछ समझना पड़ेगा। सबसे पहले सिक्योर लोन की हम लोग बात करें तो सिक्योर लोन आपका मकान हुआ, प्रॉपर्टी हुआ, बिजनेस हुआ, जहाँ पे कोई कोलैटरल है वहाँ पे बैंक कभी भी सिक्योरिटी के अगेंस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, कोई सेटलमेंट नहीं करना चाहती। वहाँ पे फोरक्लोज काम आता है कि अगर आपको अपना लोन सेटल करवाना है तो आपका जो भी बकाया राशि है, जो भी ब्याज है, जो भी पेनल्टी है, वो जमा करा दीजिए, अपने लोन को सेटल कर लीजिए। क्योंकि बैंक के पास अभी भी वो प्रॉपर्टी है जो उस लोन अकाउंट से काफ़ी बड़ा है। आपका लोन अकाउंट मान लीजिए 20-25 लाख का है, बैंक के पास प्रॉपर्टी 50 लाख की है, वो क्यों सेटल करेगा?
अब इसमें भी सेटलमेंट होता है, वो कब होता है? देखिए, बहुत सारी प्रॉपर्टी ऐसी होती है जो डिस्प्यूटेड होती है, बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टी जिसमें गवर्नमेंट का कोई इशू चल रहा होता है, बहुत सारी जो प्रॉपर्टी होती है ऐसी होती है जो बिक ही नहीं रहा होता, वो एक ऐसे लोकेशन पे होता है जहाँ पे बिकना लगभग नामुमकिन है। बैंक सबसे पहले सरफेसी एक्ट के तहत प्रयास करता है। जब वो प्रॉपर्टी नहीं बिकता तो यहाँ पे कस्टमर को थोड़ा सा डराया जाता है, समझाया जाता है कि आप प्रॉपर्टी बेच के दो, नहीं तो आप पे लीगल एक्शन होगा। दरअसल में बैंक चाहता है कि उस प्रॉपर्टी को बेच करके आप पैसे दो, क्योंकि सरफेसी एक्ट के तहत उन्होंने प्रॉपर्टी ले लिया, अब बेचने का कोशिश किया, अब बैंक से बिक ही नहीं रहा, तो बैंक का तो पैसा फंस गया ना। तो ऐसी स्थिति में बैंक कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट करता है। उसको लगता है कि प्रॉपर्टी बिक नहीं रहा, ऐसे भी समय लग रहा है, अगर कस्टमर थोड़े से पैसे दे देगा तो मेरा सेटलमेंट हो जाएगा। तो लोगों का सवाल होता है कि कोई भी सिक्योर लोन में वो कितने नीचे जा सकते हैं, तो ये जो परसेंटेज होता है ट्वेंटी परसेंट। तो लोगों को ये लगा कि वो ट्वेंटी परसेंट सेटल करते, नहीं, ट्वेंटी परसेंट आपके लोन के पार्ट का माफ करते हैं और उतने में ये सेटलमेंट पॉसिबल हो पाता है। अब बात करते हैं अनसिक्योर लोन में, एक ऐसा लोन जहां पे कुछ भी नहीं होता, बहुत होगा तो आपका चेक दिया होगा, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होगा। इसको कैसे सेटल करें? तो सबसे पहले जब आपके पास पैसे नहीं हो, आप एनपीए के श्रेणी में आ चुके हो, तो बैंक को एंटरटेन करना बंद कीजिए अगर आपको सेटलमेंट कराना है। क्योंकि अगर आप बैंक को जाके बोलोगे कि मुझे सेटल करना है, तो वो क्या करेगा, सेटलमेंट की जगह फोरक्लोज का ऑफर देगा कि आप इतना आपका ब्याज है, इतना पेनल्टीज है, आप पैसे दे दो, सेटलमेंट कर लो। तो सेटलमेंट कहाँ हुआ भाई, ये तो फोरक्लोज हो गया। पर हमें सेटलमेंट करना है तो सबसे पहले बैंक को एंटरटेन करना बंद कीजिए। जब आप बैंक को एंटरटेन करना बंद करोगे तो बैंक यहाँ पे सबसे पहले आपको डराएगा, आप पे तरह तरह के नोटिस भेजेगा, आर्बिट्रेशन का, लीगल नोटिस, ये सारे फेक है। उसके बाद जब देखता है कि पैसे तो नहीं आ रहे, तब जाके आपको सेटलमेंट बताता है कि सर आप इतने में सेटलमेंट कर लो। फिर भी नहीं गया तो लोक अदालत का नोटिस जाता है, पर कस्टमर लोक अदालत में भी जा रहा है पर पैसे नहीं दे रहा। तब ये कंडीशन आती है कि लोन जितना पुराना होते चला जाता है, अमाउंट उतना कम होते चला जाता है। ये स्टार्ट होता है 95% से, फिर 90% से, फिर 80% पे, फिर 70% से, फिर 60% से, फिर 40% तक आ जाता है। पर ये 20% नहीं आता। जो लोगों का सवाल है कि लोन क्या 20% तक माफ होता है, नहीं। और इस तरह से लोन सेटलमेंट होता है। तो सिक्योर लोन है तो सेटलमेंट के चांसेस कम है। सेटलमेंट तभी हो सकता है जब आपकी प्रॉपर्टी ऐसी लोकेलिटी में हो जहां पे बिक नहीं रहा या पे कोई डिस्प्यूट चल रहा है। और कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट तभी मिलता है जब आपका लोन अनसिक्योर हो और बैंक कहीं ना कहीं फंस गया है, पैसे नहीं मिल रहे हैं, आप दोगे तो हम लेंगे। और इसी तरह से बैंक से रिलेटेड अगर कोई भी सवाल हो, किसी भी तरह से फंसे हुए हो, अगर जेन्युइन सजेशन चाहते हो जो लीगल है, मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि आप मुझसे अपॉइंटमेंट लीजिए, मुझसे बात कीजिए। स्क्रीन पे एक नंबर है, एक पेड सर्विस है, आप वहाँ पे व्हाट्सअप कीजिएगा, आपको अपॉइंटमेंट की सारी बातें बता दी जाएगी और आप मुझसे बात कर पाओगे। आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।